आज हम आ पहुंचे हैं मसूरी, मसूरी विधानसभा क्षेत्र और पहाड़ों की रानी मसूरी में।
यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाओं के नाम पर एकमात्र डब्बा है वो अस्पताल की बिल्डिंग।
स्मृति ईरानी जी सिलेंडर और चूड़ियां ये सब भेजा था उन्होंने। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ हरीश असवाल। आज हम आ पहुंचे हैं मसूरी, मसूरी विधानसभा क्षेत्र और पहाड़ों की रानी मसूरी में। तो सभी पार्टियों का प्रतिनिधित्व करने आए हैं उनके अपने आम आदमी पार्टी से प्रकाश राणा जी, प्रकाश राणा जी का बहुत बहुत स्वागत। सुधीर डोभाल जी, आम आदमी पार्टी, बहुत बहुत स्वागत। बीजेपी से हैं मोहन पटवाल जी, पुष्पा पडियार जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कांग्रेस से मेघ सिंह कंडारी जी, बहुत बहुत स्वागत। जसबीर कौर जी का बहुत बहुत स्वागत। और आप कांग्रेस से, आज कांग्रेस के बहुत सारे हैं यहाँ पर, प्रताप जी बहुत बहुत स्वागत आपका। और दर्शन रावत जी का बहुत बहुत स्वागत। सभी पार्टियों से सवाल जवाब बिल्कुल डायरेक्ट होंगे, एकदम सीधी बात होगी। किस्सा कुर्सी का, किस्सा कुर्सी का जब होता है तो कुर्सियां, मेरे को सबसे अच्छी बात जो आपके उसमें लगी कि यहाँ पर अपनी अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट करने के लिए सब दो दो तीन तीन उसमें आए हैं, बहुत अच्छी बात लगी। बाकी जगह मुझे एक दो मिलते थे, पर बहुत ही अच्छा। तो सीधी सत्ता पक्ष से बात होगी। सब, सबसे पहले सत्ता पक्ष वाले, क्या उन्होंने काम किया है अपने अपने विधानसभा में, क्या उनके वादे थे, क्या उनका एजेंडा था, वो पूरा हुआ नहीं हुआ? तो आप सबसे पहले बीजेपी से ही सवाल लेते हैं, फिर कांग्रेस से लेंगे और उसके बाद जनता से सीधे डायरेक्ट उनके उनके समस्याओं को लेकर बात करेंगे। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। मोहन जी, मोहन जी आप आपसे सवाल सीधा लेंगे हम। आप अपनी पहले उपलब्धियां गिनाएं।
देखिए, माननीय विधायक जी जो वर्तमान में कैबिनेट मंत्री हैं, उनके द्वारा जो भी वादे किए गए निरंतर जो है उनके जो प्रयासरत हैं और उनमें से कई वादों को उन्होंने पूरा किया है। और मैं मानता हूं कि यदि हम खाली मसूरी विधानसभा, मसूरी विधानसभा के नाम से मसूरी है, लेकिन ये विधानसभा बहुत बड़ी है। खाली मसूरी में जो हम काम देखते हैं वो खाली पूरी विधानसभा के काम नहीं है। ये मसूरी की जो विधानसभा है, बुरांसखंडा से सहजदारा, सहजदारा से जो है अपना नीचे जाखन और जाखन से जो है नीचे तक जो जाती है, तो खाली 20% मुझे लगता है कि यहाँ के जो है लोग रहते हैं, जनसंख्या, और 80% जो है देहरादून में है। इसलिए निरंतर चाहे सरोना की तरफ मान लें आप, चाहे मसूरी को मान लें, चाहे आप भगवंतपुर को मान लें, चाहे आप जाखन को मान लें, निरंतर बड़े बड़े काम हुए हैं और विकास की जो है लगातार जो है गति से जो है माननीय मंत्री जी विकास कार्य कर रहे हैं। और मसूरी में ही देख लें, चाहे आपका पार्किंग की बात कर लीजिए, चाहे आप जो है पेयजल की बात कर लीजिए, चाहे आप जो है हॉस्पिटल की बात कर लीजिए।
जी, मंत्री जी ने बहुत काम किए हैं और आम आदमी पार्टी से वादे, अभी तो आपके पास और कुछ है नहीं, वादे करने को है, वादे आपके हो रहे हैं, दिल्ली से लेकर Uttarakhand तक वादे हो रहे हैं, तो आप कितना समझते हैं कि अपने वादों को आप पूरा कर पाएंगे?
जी। जी देखिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है।
जी।
वादे जो भी हमारी सरकार ने, हमारे माननीय केजरीवाल जी ने किए जनता से, वो पूरे किए हैं। आप दिल्ली में जाके दे सकते हैं, Uttarakhand के हज़ारों निवासी दिल्ली में निवास करते हैं, उनकी रोजी रोटी दिल्ली से वो अपने कमाते हैं और अपने माँ बाप को घर भेजते हैं। अब एक छोटा सा वादा मैं जैसे आपको बताऊंगा, बिजली पानी फ्री है और बस में महिलाओं की यात्रा फ्री है। उससे अगर आपको महीने में पाँच हज़ार रुपये भी बचते हैं तो वो पाँच हज़ार रुपये अगर वो अपने बूढ़े माँ बाप के पास गाँव में भेजता है तो गाँव में उस पाँच हज़ार की वैल्यू शहर के पचास हज़ार के बराबर हो जाती है।
हम्म।
तो अगर इससे किसी और दल को, किसी और नेताओं को इससे दिक्कत पैदा होती है तो ये शर्म की बात है और उनको Uttarakhand में राज करने का कोई हक नहीं है।
चलिए चलिए, आपने फ्री की बात करी, आप भी कुछ बोलना चाहेंगे अपने दल को लेके?
हाँ जी, बोलना चाहेंगे।
जी हम्म, जी।
एक्चुअली क्या है, अब तक की जो जितनी भी पार्टियां यहाँ रही है Uttarakhand में, जो प्रेजेंट है, इससे पहले भी जो पार्टियां रही है, उन लोगों ने अगर विकास के नाम पे ये बोल रहे हैं दूसरे पक्ष वाले कि हमने काम किया यहाँ पे, तो आज की हॉस्पिटल की स्थिति देख ली, अगर किसी को सर दर्द, जुकाम, बुखार हो जाए तो तुरंत ही जो हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल भी बना, बड़ी मुश्किल के बाद इन्होंने बनाया है, अभी काम किया मंत्री जी ने, बता रहे थे बड़े भाई साहब हमारे, तो उसमें सीधे ये देहरादून के लिए रेफर कर देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर शिला सरोने वाली बात भाई साहब ने बताई, वहाँ सड़कें इतना बुरा हाल है कि बहुत ही ज़्यादा।
चलिए आगे आगे अभी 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 शॉर्टकट में बस थोड़ा दो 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 दिन ले लीजिए, फिर बाकी अभी कांग्रेस के पास भी जाना है, फिर उसके बाद आगे लेंगे आपसे।
जी बताएं। आ,
हाँ जी, आपकी समस्या, आप कहते हैं कि इन्होंने इन्होंने हॉस्पिटल को लेके कोई काम नहीं किया, कोरोना काल में इनकी तरफ से जनता परेशान रही।
जी हाँ, तो रही के।
कांग्रेस वालों से पूछ लेते हैं। हाँ मैडम, आप बताएंगी प्लीज।
देखिए, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने यहाँ पर ये डिबेट रखी है। और मैं ये कहना चाहूँगी कि ये हम मसूरी विधानसभा की बात नहीं कर रहे, हम पूरे देश की बात कर रहे हैं, क्योंकि पूरे देश में भाजपा ने सिर्फ लोगों को छला है।
हम्म
इन्होंने गरीबी मिटाने का नारा दिया था, परंतु गरीबी नहीं मिटाई, गरीबों को मिटाने के लिए लगे हैं। और जिस दिन से ये सत्ता में आए हैं उस दिन से लोगों को खाली ये बेवकूफ़ बना रहे हैं।
हम्म
और वो सब आपको पता है, पंद्रह लाख रुपए आएंगे, ये आएगा, और जनधन के खाते में आएंगे, और भी कई तरह से, कभी आधार की लाइन में लोगों को खड़ा कर दिया, कभी राशन कार्ड की लाइन में, राशन के नाम पे इन्होंने तो लोगों को इन्होंने सिर्फ छला है।
हम्म हम्म चलिए चलिए मैं अच्छा चलिए, बीजेपी ने सबको छला है और आप भी थोड़ा सा बोल दीजिए कितना छला है।
देखिए, पूरा भारत जानता है कि किस तरीके से इसमें नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो है युवा छला जा रहा है, महिलाएं छली जा रही है, बेरोजगार छला जा रहा है, किस तरीके से धर्म के नाम पर जो है लोग एक दूसरे को मार रहे हैं। तो ये सब नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ही छला जा रहा है। Uttarakhand में शहीदों के सपनों को लेकर ये भाजपा ने क्या कहा, ये आपने कल सुना होगा। माननीय हरक सिंह जी ने खुद कहा कि ये निकम्मों की सरकार है, निकम्मे यहाँ पर जो है राज कर रहे हैं। ये जो Uttarakhand शहीद स्थल जहाँ पर आप खड़े हैं, ये जितना भी काम हुआ कांग्रेस के राज में हुआ।
जी
भाजपा के राज में ये मात्र जो विकास के काम है वो वहीं के वहीं पड़े हैं। मात्र ये इनके झंडे डंडे बैनर अगर आप देखेंगे, ये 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 पचास लाख का झंडा यहाँ पर खड़ा है और सौ लोग यहाँ पर जो है आज रो रहे हैं झूलाघर के अंदर, तो ये भाजपा के राज में हो रहा है। ये भाजपा कुछ नहीं, ये मात्र धर्म के नाम पर, संप्रदाय के नाम पर लोगों को भड़का रही है। ये भारत के इतिहास को बदल कर किस तरीके से इसको जो है मिसप्रिंट कर।
चलिए चलिए चलिए, मैं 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 एक बार एक बार ही क्या करता हूँ, जनता से ले लेता हूँ, क्योंकि आरोप तो एक दूसरे पे लगते ही रहते हैं। और आरोप आप आप जनता से कोई कोई अपना अपना हाथ उठाएं जिन जिनको प्रश्न करना है अपने अपने। हाँ जी, आप बताएं भाई साहब।
देखिए, मैं भाजपा से पूछना चाहता हूँ, 2014 में मोदी जी ने वादा किया था कि हर साल दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, पर आज रोजगार के नाम पे आप देख रहे हैं बिल्कुल जीरो है, कोई रोजगार मोदी जी दे नहीं पाए।
जी, भाजपा से जी।
उल्टा जिनके पास रोजगार थे उनके भी रोजगार छीनने का काम मोदी जी ने किया।
हम्म।
और अपने प्रदेश की बात करूं Uttarakhand की, तो मोदी जी ने दो हज़ार सत्रह में ये भी वादा किया था यहाँ के युवाओं से कि मैं जो है आप डबल इंजन की सरकार बनाओ तो मैं युवाओं को रोजगार दूंगा।
हम्म।
साढ़े चार साल से ज़्यादा जो है डबल इंजन को हो चुके हैं, अब तक कोई रोजगार जो है मोदी जी ना दे पाए और ना हमारे जो है राज्य सरकार दे पाई है।
हम्म।
उल्टा जो है तीन तीन मुख्यमंत्री बदलने का जो है योजना उनकी चल रही है, इसके अलावा कोई काम नहीं किया उन्होंने। अगर मैं मसूरी की बात करूं, मसूरी में जो है सिर्फ कंबल बांटे जा रहे हैं, छाते बांटे जा रहे हैं और कोई विकास के नाम पे कोई काम नहीं हो रहा है। हमारा एक एमपीजी कॉलेज मात्र एक कॉलेज है, यहाँ पे जो हमारे स्टूडेंट को नीचे जाना पड़ता है, डीवी जैसे कॉलेज में या और कहीं कॉलेज में जाना पड़ता है। इस प्रदेश में, इस शहर के अंदर ऐसा कोई योजना नहीं कि यहाँ पे जो है कुछ आ, क्या कहते हैं लॉ की जो है वो करी जाए या कोई स्पीकिंग कोर्स का जो है कोई कोर्स का वो किया जाए, तो वो कुछ नहीं है। सिर्फ जो है वादे किए जाते हैं गणेश जोशी के खिलाफ और कुछ नहीं है।
चलिए चलिए, आपका आप आप इनका सीधा सीधा प्रश्न बीजेपी से है कि इन्होंने नौकरी नहीं मिली, मोदी जी ने वादे किए थे, कुछ नहीं मिला, रोजगार नहीं है, समस्याएं इनकी सौ हैं। आप इनकी एक एक समस्या अगर ले सकते हैं तो उन समस्याओं के ऊपर बात करें।
देखिए, जहाँ तक रोजगार की बात है, आपने कहा कि बेरोजगारी बढ़ी है, तो निरंतर जिस हिसाब से जो है पॉपुलेशन बढ़ी है उसमें कहीं ना कहीं, लेकिन भारत की जो सरकार है, केंद्र सरकार है, निरंतर आपने देखा हो, चाहे केंद्र की हो चाहे राज्य की हो, जहां हर व्यक्ति को सरकारी नौकरी नहीं दी जाती, वहीं लोगों को स्वरोजगार के लिए जहां अपने महिला जो समूह है उनके द्वारा जो चलाया जाता है, वहाँ पाँच लाख तक का जो है वहाँ पर लोन जो है इंटरेस्ट फ्री है। जो बेरोजगार हैं उनको जो है किसी भी काम के लिए जो है वहाँ पर जो है जो उनको लोन की सुविधा दी जा रही है। और आपने हमारे वसीम भाई ने अभी बोला कि एमपीजी कॉलेज में जो है ये चीज़ें नहीं है, सब्जेक्ट नहीं है, ये नहीं है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि दो हज़ार तेरह में माननीय विधायक जी ने वहाँ पर अस्सी लाख रुपए एमपीजी कॉलेज को दिलाए थे। आज तक उस अस्सी लाख रुपए का कोई हिसाब नहीं मिला है। इसलिए जहां देने वाला देता है, विधायक हैं वो कहीं से योजनाएं ला सकते हैं, पैसा ला सकते हैं, लेकिन धरातल पे जो एजेंसी है उसको भी ईमानदारी से काम करना पड़ेगा, तो ही धरातल पे काम होगा।
जी चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न, हाँ जी।
देखिए, यहाँ पर जैसे कि विपक्ष वालों ने कहा है कि काम नहीं हुआ, भाजपा कार्य नहीं करे। मैं ये बताना चाहूँगा कि कोरोना काल में एकमात्र भाजपा ऐसी पार्टी थी जिसने कि पूरे कोरोना काल में जनहित के लिए कार्य किया है, चाहे मोदी किचन हो चाहे जनता को राशन बांटना हो। हम लोग स्वयं वहाँ पर देख रहे थे कि किस तरीके से भाजपा के कार्यकर्ता अपनी जान जोखिम में डाल के वहाँ पे कार्य कर रहे थे। दूसरा मुद्दा उठाया कॉलेज का। देखो, कॉलेज का मुद्दा ऐसा है कि अस्सी लाख रुपए जो आए थे उसमें बहुत सारे विकास कार्य हुए, लेकिन यहाँ का दुर्भाग्य रहा है।
आप अपने प्रश्न करें ना, जवाब तो उनको देना है। प्रश्न करें आप, किससे करना चाहते
नहीं तो हम मैं मैं एक मैं एक छात्र मैं एक छात्र रहा हूँ, तो मैं छात्र होने के नाते बताना भी चाहूंगा क्योंकि मैं उस समय उस कॉलेज में उपस्थित था, कॉलेज में मेरा कार्यकाल था, तो मैं बताना चाहूंगा।
हैं? हम्म चलिए चलिए, आप, आप अपना प्रश्न ना करके जवाब दे रहे हैं, मेरे को लगता है किसी न किसी पार्टी को। आम आदमी पार्टी, आप इनके इनके जो इन्होंने जो अपने घोषणाएं करी हैं, बताया है कि भाई हमने ये काम किए हैं बीजेपी ने, आप कहाँ तक सहमत हैं इनकी बात से?
जी, जनता के सामने है कार्य, जनता संतुष्ट होती,
जनता तो संतुष्ट, आप लोग तो प्रश्न चिन्ह वाले हो ना।
जनता संतुष्ट होती तो मसूरी की जनता आज इन पर सवाल खड़े न करती और उनके अपने मंत्री को न, अपने खुद के मुख्यमंत्री को कहना ना पड़ता।
हम्म चलिए, इनका कहना है कि अगर जनता सवाल ना पूछती, अगर इन्होंने कुछ किया होता। जी, कांग्रेस से।
आप स्वरोजगार की बात कर रहे हैं। आज प्रधानमंत्री जी ने एक योजना भेजी थी कि घर घर सबको घर उपलब्ध कराया जाएगा, लोन दिया जाएगा, और नगर पालिका में लोगों को बेवकूफ बना दिया गया सिर्फ मोदी सरकार की तरफ से।
हम्म
और उन सब लोगों को कहाँ भेज दिया गया? बैंक में वो पैसा लेने के लिए भेज दिया गया कि मोदी जी जो है लोगों गरीबों को घर बना के दे रहे हैं, परंतु बैंक वालों ने सबको वापस भेज दिया कि आपको लोन नहीं मिल सकता जब तक आपका नक्शा पास नहीं होगा। बात करते हैं स्वरोजगार की। अभी पिछले दिनों में यहाँ पर स्वरोजगार योजना का भी यहाँ पर मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना आई थी, उसमें भी जनता को सिर्फ छला गया, बेवकूफ बनाया गया और किसी को वो पैसा नहीं मिला। और अभी मैं यही कह
जी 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 मैं आपकी बात मैं आपकी बात पे थोड़ा सा मैं नक्शा पास कराना क्या जरूरी नहीं है? आप मेरे को बताएं जरा।
देखिए, नक्शा पास कराना भी जरूरी है, लेकिन इसके जो मानक रखे गए हैं उसका थोड़ा सरलीकरण होना चाहिए ताकि आम आदमी की पहुंच में वो हो सके। नक्शा पास कराना मसूरी के अंदर इतनी बड़ी समस्या हो गई है कि आदमी जो है गैर कानूनी तरीके से तो मकान बनाने को तैयार है।
जी हाँ जी, आप बताएं नक्शा।
जी, नक्शा पास होना जरूरी है, मगर मसूरी में नक्शा पास कराना एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि।
चैलेंज है, नक्शा पास कराना चैलेंज है। हाँ जी, आप भी कुछ करना चाह रहे हो? चैलेंज।
बिल्कुल, मसूरी में नक्शा पास कराना चैलेंज है। ये Uttarakhand सरकार जो भाजपा की सरकार है बार बार कहती है one time one time settlement, वो टी एस स्कीम को बार बार कहती है, लेकिन ये अखबारों तक रह जाती है। मसूरी का जो गरीब आदमी, आम आदमी है, उसका यहाँ पर ना नक्शा पास होता है, ना उसको लोन मिलता है। मात्र उसके सामने जो है लुभावने वादे किए जाते हैं, पोस्टर लगाए जाते हैं। भाजपा इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। भाजपा ना यहाँ पे मंत्री काम कर रहे हैं, ना भाजपा की सरकार काम कर रही है। मात्र अखबारों में एड में दिखते हैं और सड़कों में जो झंडों के डंडों के साथ दिखते हैं। नई पीढ़ी को गुमराह करके नौजवानों को जो है ये इंटरनेट के द्वारा गुमराह कर रहे हैं और पुराने लोगों को धर्म पे नाम पे गुमराह कर रहे हैं। इसके अलावा इनका एजेंडा कुछ भी नहीं है। ये धरातल में कहीं नहीं है, न ये रोजगार दे रहे हैं, न ये महंगाई को नियंत्रण में कर रहे हैं।
चलिए चलिए चलिए, तो आगे भी बोलते रहिएगा आप। जी जी
इसका जवाब मैं देना चाहूंगी कि माननीय जो मेघ सिंह जी कह रहे हैं कि ये सिर्फ वादे करते ही करते, लेकिन सड़कों में कौन दिखता है कि भाजपा के कार्यकर्ता दिखते हैं। जब कोरोना काल इतनी बुरी तरह से गुजर रहे थे उस टाइम पे ये लोग एक भी बाहर नहीं आए। सिर्फ काम किया है तो भाजपा के छोटे से छोटे कार्यकर्ता ने काम किया है, जो दवाइयों से लेके राशन तक लेके आज तक उनके घर आज तक पहुंचा रहे हैं। और आज जब सब कोरोना बिल्कुल खत्म हो चुका तब ये लोग धरातल पे आए, तब इन्हें दिख रहा है कि हमने काम ही नहीं करा है।
जी जी, इनका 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 कहना है कि इन्होंने काम किया और इन्होंने कहा, कहा कि कोरोना टाइम पे बाहर भी निकले, तो मोदी जी ने तो कहा था घर से बाहर मत आना। जी जी जी, आप बताएं। जी, जी। आपकी आपकी बात मान गए हो, आपकी बात मान गए, घर से बाहर मत निकलना। अब आप बोल रहे हो बाहर नहीं निकले। जी बताएं आप।
देखिए, जो आवास की बात यहाँ पर प्रताप जी ने की है, मैं मानता हूँ कि उसमें कहीं ना कहीं सरलीकरण होना चाहिए, लेकिन जो यहाँ पर जो हमारी बोर्ड है, नगर पालिका है, उसको भी कहीं ना कहीं उसमें जो है पहल करनी चाहिए, अपना जो है संवाद करना चाहिए, पत्र, पत्राचार करना चाहिए कि यहाँ लोकल स्तर में जो है क्या दिक्कत आ रही है और उसके लिए भी प्रयासरत रहना चाहिए। दूसरी बात रही, आपने कहा कि जो है खाली जो है भाजपा छलती है और ये है, ये तो जो है आप जानते हैं कि जनता इसका जवाब देगी।
सिविल लाइन, पानी, दोनों दोनों पे कागजों में हुआ है अभी काम, कहाँ गया वो?
देखिए, जहाँ तक सिविल लाइन की बात है वो निरंतर कार्य उसमें चल रहा है, और जहाँ तक आप पेयजल की बात आपने की है तो माननीय अनिल बलूनी जी राज्यसभा सांसद, उनके सहयोग से जो यमुना पंपिंग योजना 144 करोड़ रुपए की यहाँ पर पंपिंग योजना जो है बहुत जल्दी आने वाली है। और आने वाले दिनों में जो पानी का संकट जिस तरह का भय रहता था कि पानी की दिक्कत होगी, खाली मसूरी नहीं आसपास का क्षेत्र भी इससे जो है लाभार्थी होगा।
अच्छा, कब तक पूरा होगा ये?
ये योजनाएं मुझे लगता है लगभग दो साल उसमें लगेगा, दो, दो साल के अंदर ये पूरी होंगी।
दो साल, मतलब इन्होंने कहा कि हमें समय और चाहिए, दो साल के अंदर अंदर ये पूरा होगा। हाँ जी, सिविल लाइन पे आप आप में से कोई बहुत अच्छा, जी आप बताएं।
देखिए, सिविल लाइन का जो है यहाँ पे मसूरी में बहुत बुरा हाल है। और बड़े भाई अभी पेट्रोल जी कह रहे थे कि जी मंत्री जी ने इसमें काम करा है और पानी की ये बात करते हैं, तो हमें ये बताएं कि ये पानी जो मसूरी में आ रहा है, ठीक अच्छी बात है आए, पर ये पानी जा कहाँ रहा है ये भी तो बताइए। ये क्यों नहीं बताते आप जनता को कि ये पानी जा कहाँ रहा है?
चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पानी आ कहाँ से रहा है, जा कहाँ रहा है, जनता बता देगी कहाँ से जा रहा है, कहाँ से आ रहा है। जी जी, मसूरी के मसूरी से ही हो।
मसूरी महाविद्यालय के परिप्रेक्ष्य में कहना चाहता हूँ कि अभी इन्होंने बात करी, मैं महाविद्यालय में अभी एमए पॉलिटिकल साइंस का छात्र हूँ और वहाँ पे तेरह पद रिक्त चल रहे हैं और इनकी डबल इंजन की सरकार है।
जी जी,
जब 2017 में इन्होंने Uttarakhand में अपनी सरकार बनाई थी, इन्होंने बड़े बड़े वादे करे थे कि हम किसानों के बिल माफ करेंगे, हम Uttarakhand में बेरोजगारी कम करेंगे, हम महिलाओं का उत्पीड़न बंद करेंगे। लेकिन मैं
इनका इनका कहना है डिग्री कॉलेज में तेरह पद रिक्त चल रहे हैं, उन पे आपने बीजेपी ने कुछ नहीं, बीजेपी को चौतरफा घेरा जा रहा है और चार तरफ से तो कांग्रेस वाले बैठे हैं आपकी तरफ और जनता भी वहीं से।
जी देखिए, ऐसा है बीजेपी का जो मैनेजमेंट है वो नगर पालिका के पास है, वहाँ के जो मैनेजमेंट कमेटी के जो चेयरमैन है वो नगर पालिका है, वहाँ के जो एक सदस्य वहाँ पर होते हैं, तो इसलिए मुझे लगता है कि वो स्टेट गवर्नमेंट के डायरेक्ट इंटरेक्शन में नहीं है, वो नगर पालिका उसके लिए। लेकिन कहीं ना कहीं नगर पालिका को भी चाहिए कि वो जो है शासन प्रशासन में सरकार को अपनी बात रखे और इन कामों को करवाने में सक्षम रहे।
चलिए, आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी पहली बार मुझे ऐसा मिला थोड़ा शांत है और बढ़िया है, बिल्कुल अपनी बात को रख भी रहे हैं। और जो बात आप लोगों ने कही कि पाँच हजार रुपये या हमारे को फ्री, आपको फ्री शब्द जो आप यूज करते हैं बहुत ज्यादा, पहली बार मुझे ऐसा जवाब मिला, वो भी पहली बार मसूरी में आके, कि वो पैसे बचेंगे तो घर जाएंगे, अदरवाइज आपके, आपकी पार्टी के पास फ्री के अलावा ये है कि फ्री मिल जाएगा, रोजगार हो जाएगा, ये हो जाएगा, कोई रटी रटाई किताब में से तीन चार पन्ने पर आपने बहुत अच्छा जवाब दिया था। एनीवेज, अब इनकी थोड़ा सा इनके सवाल आपने सुन लिए होंगे, इनके जवाब भी सुन लिए होंगे, थोड़ा सा उन पर बात कीजिए आप।
सर, पाइपलाइन का जहाँ तक मुद्दा है, जो पाइपलाइन आ रही है वो सबको पता है कि पाइप का पानी कहाँ जा रहा है, मसूरी वाले को कितना मिलेगा। वो देहरादून जो बिल्डरों के, के जो बड़े बड़े फ्लैट्स बने बड़े हैं जहाँ पे पानी की समस्या उनको मिल चल रही है, वो पानी वहाँ जाने की पूरी संभावना है और उनके साथ क्या साठगांठ रही है ये तो यही लोग जाने। दूसरी बात जो एमपीजी कॉलेज की आई थी, जो रिक्त स्थानों की वहाँ पे हुई है, तो उसके बारे में मैं कहना चाहूँगा कि विगत बीजेपी सरकार में और यहाँ पे उस टाइम कांग्रेस के जो बोर्ड थी उस टाइम यहाँ पे कुछ साल पहले यहाँ पे नियुक्तियाँ निकली थी और उस नियुक्ति के लिए आठ हज़ार का ड्राफ्ट भरा था। मैं क्योंकि मेरी वाइफ खुद इंग्लिश की प्रोफेसर है तो उन्होंने भी यहाँ का भरा था, तो वो यहीं के तत्कालीन सभासद और वर्तमान के जो चेयरमैन हैं उन्होंने धरना कर दिया था कि वो और वो कोर्ट चले गए थे उसके खिलाफ और ये नियुक्तियाँ उन्होंने कैंसिल करा के लाई थी। तो इनकी मंशा यही है कि अपने दौरान ये कैंसिल कर लो और बाद में ये प्रश्न पे प्रश्न थोपते रहो थोपते रहो। तो
चलिए, प्रश्न थोप रहे हैं। हाँ जी, आप भी कुछ बोलना चाहेंगे? जी जी
हाँ जी बिल्कुल बोलना चाहेंगे। ठीक है, हमने माना कि ये नगर पालिका परिषद क्षेत्र में ये एमपीजी कॉलेज आता है, लेकिन वर्तमान समय में जो सरकार है वो तो ऑलरेडी बीजेपी की है ना।
जी
अगर बीजेपी की सरकार है तो मंत्री भी उनके, सारे संतरी भी उनके, तो कम से कम वहाँ नियुक्तियां खोलो। इतने सारे बेरोजगार यहाँ लोग घूम रहे हैं, तो उनके लिए इन्होंने क्या सोचा है? पढ़े लिखे लोग बिल्कुल सड़कों पे बेचारे होटलों में मजबूर हो गए काम करने के लिए, अपनी डिग्रियां लेके घूम रहे हैं, काम कुछ कर नहीं रहे, सिर्फ बोले जा रहे हैं और एक प्रोपोगेंडा फैलाया जा रहा है जानबूझ के, बस हिंदू धर्म।
चलिए चलिए, आप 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 लोग बोल रहे हो क्या चल रहा है ये, मैं आप लोगों से ही पूछता हूँ, आप लोग कौन सा कौन सा वादा ऐसा चल रहे हैं? दिल्ली में कितने रोजगार आप लोगों ने दे दिए? दिल्ली, पहले तो मैं Uttarakhand में दिल्ली की बात नहीं करना चाहता था, पर आप लोगों के पास दिल्ली के अलावा कुछ है नहीं, मैं इसलिए पूछता हूँ। आप लोग बोलते हो छह महीने में एक लाख रोजगार, पिछले पांच सालों में आपने दिल्ली में कितने रोजगार दिए? और गूगल का जमाना है, यही जवाब मिल जाएगा जनता से। जी
देखिए, दिल्ली में दिल्ली सरकार ने, केजरीवाल जी ने वहाँ पे बेरोजगारों को और जो नौकरी देने वाली संस्थाएं हैं, कंपनियां हैं और सरकार है, उनको एक पोर्टल पर लाया, एक उनका एक संयुक्त पोर्टल बनाया जिसमें नौकरी देने वाले अप्लाई कर रहे थे और जो नौकरी लेने वाले हैं, जो बेरोजगार हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। तो उनको डायरेक्ट आमने सामने लाके उनको दोनों के कन्फ्रंट।
रोजगार कितने मिले? आमने सामने तो ले रोजगार।
दिल्ली में रोजगार रेट उत्तरा इंडिया में सबसे ज़्यादा बढ़ा है। आप इसको आप अभी नेट में सबसे ज़्यादा सर्च करके देख सकते हैं।
कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी कितने सहमत इनके रोजगार से? दिल्ली के अगर आंकड़े आपने पढ़े हो, मेरे पास तो हैं, आपने जी।
जहां तक आपकी बात है, दिल्ली की बात है, तो ये भाजपा की बी टीम है। जो आप पार्टी है, जिस तरीके से असदुद्दीन ओवैसी uttar pradesh में आकर मतलब कांग्रेस का और इनका जो हमारे जो अल्पसंख्यक लोग हैं उनको जिस तरीके से कमजोर किया जा रहा है, उसी तरीके से Uttarakhand में भी अल्पसंख्यकों को और दलित भाइयों को टारगेट करके कांग्रेस को कमजोर करने का काम आप कर रही है। और इनकी जो फंडिंग है वो सीधी सीधी जो है भाजपा कर रही है, ये आप सब लोग जानते
नौ, नौकरी नौकरी कितनी दी इन्होंने?
नौकरी कुछ नहीं दी, आंकड़े आपके पास है। हमने आजकल देखा था कि 2000 के आसपास इन्होंने नौकरी दी। इस तरीके से अगर ये हर चीज को फ्री तरीके से अगर मांग करेंगे कि फ्री फ्री, तो देश कैसे चलेगा, इकोनॉमी कैसे चलेगी? ये
चलिए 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 चलिए, फ्री फ्री शब्द पे आता हूं मैं। आप ही लोग बता दीजिए, पांच हजार रुपए आप दोगे बेरोजगारी भत्ता, नौकरी आप देने वाले हो, बिजली आप देने वाले हो, है वो भी फ्री, ठीक है। तो फ्री फ्री शब्द को आप या तो थोड़ा सा अभी मंथन कर लें आपस में दोनों, है ना? कर लिया, अच्छा चलिए बढ़िया है। चलिए फ्री फ्री शब्द को समझा दीजिए।
देखो, फ्री शब्द का अर्थ ये है कि जितनी बिजली जो पैदा होती है, 200 यूनिट हमारे केजरीवाल जी दिल्ली में बिजली फ्री दे रही है, Uttarakhand में 300 यूनिट बिजली फ्री दे रही है। हम लोगों का समाज का जितना भी टैक्स जाता है, हमारे जो नेतागण है, जो भी प्रेजेंट टाइम में जो सरकार है दिल्ली में, उनका टैक्स का जो पैसा जा रहा है सरकार के पास, उसे चोरी नहीं किया जा रहा है, वो ईमानदारी से सर, समाज में फैलाया जा रहा है, उसकी बचत की जा रही है। लोग बीजेपी की सरकार में वहाँ तीन तीन सौ करोड़ के पुल बन जाता है, हमारे सरकार ने दो सौ करोड़ का पुल बना लिया, सौ करोड़ रुपये बचा लिए। तो मान लो
कौन कौन सा पुल बनाया आपने? कौन सा पुल?
क्या नाम है, सिग्नेचर ब्रिज बनाया गया है, और इतना खूबसूरत वो सिग्नेचर ब्रिज बनाया कि वो मतलब कभी आप
सिग्नेचर, सिग्नेचर ब्रिज, उसमें सिग्नेचर कांग्रेस के हैं वैसे। हाँ, सिग्नेचर कांग्रेस के हैं उसमें, उसमें कुछ नहीं है, आप लोगों का कोई वो नहीं है, आप लोगों ने सिर्फ उसका उद्घाटन किया है।
सिग्नेचर
उद्घाटन किया है, मानते हैं, मानते हैं कांग्रेस के टाइम शुरू हुआ था वो उद्घाटन मानते हैं, लेकिन कांग्रेस के टाइम वो 800 करोड़ का जा रहा था इसको।
साहब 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 साहब, मैं बताऊं आपको, कांग्रेस के टाइम के शीला दीक्षित, दिल्ली को दिल्ली को बदलने वाली शीला दीक्षित, जिन्होंने ब्रिज बनाए, कॉलेज बनाए, स्कूल बनाए, हॉस्पिटल बनाए, ये ये इसलिए नहीं बोल रहा हूं क्योंकि आप लोग सिर्फ उनके सुंदरीकरण करके अपना ठप्पा लगा रहे हो। कई कॉलेज कई जगह ऐसी पड़ी हैं जिनका आप लोगों ने अना मतलब उनके टाइम पे हो तो गया कि हाँ ये कॉलेज की बिल्डिंग है, पर आप लोगों ने दूसरी बिल्डिंगें चुन ली कि हमारा नाम कम से कम शिलान्यास तो हमारे नाम से हो। तो आम आदमी पार्टी वादे करके Uttarakhand को, Uttarakhand एक अलग भौगोलिक स्थिति अलग, सब कुछ अलग, सोच अलग, यहाँ रिप्रेजेंट करने वाले अलग, मुख्यमंत्री बदलने वाले बहुत सारे हैं। 20 साल में 12 मुख्यमंत्री, तो समस्याएं बिल्कुल अलग हैं, सोच अलग है। उस तरह की आप बात करें, दिल्ली मॉडल पे बात ना करें।
ठीक है, मैं Uttarakhand की जहाँ तक बात करता हूँ, Uttarakhand का जो भौगोलिक परिक्षेत्र है वो दिल्ली से काफ़ी बड़ा है। भले यहाँ की आबादी भले ही कम है, लेकिन यहाँ पे समस्याएं और चुनौतियाँ ज़्यादा हैं। लेकिन जो प्लानिंग हमारे पार्टी के पास है, जो आपने देखा होगा अभी घोषणाओं में भी मुख्यमंत्री जी ने करा है, केजरीवाल जी ने करी है, उसके प्लान के अकॉर्डिंग जो मास्टर प्लान उनके पास है, जैसे हम इसको Uttarakhand को आध्यात्मिक सेंटर एक बनाने की जो बात की है, और
अध्यात्म की कमी है क्या Uttarakhand में? हाँ जी, बीजेपी से मैं पूछना चाहूंगा, अध्यात्म की कमी है क्या?
क्या हम लोग पहले से आध्यात्मिक नहीं थे यहाँ पर?
मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा यदि आत्मा इस वजह से जो है Uttarakhand कोई आता है तो Uttarakhand है। और बड़े बड़े चाहे कहीं के भी हों, चाहे किसी भी पार्टी के लोग हों, वो जब आत्महत्या की बात आती है तो Uttarakhand ही उनको नजर आता है, तो इसलिए यहाँ तो बहुत ज़्यादा इसकी जरूरत नहीं है। लेकिन जिस तरह से आप पार्टी जो है दिल्ली मॉडल पे काम करना चाह रही है और खाली जो है जो फ्री की बात ये करते हैं, मुझे लगता नहीं कि वो यहाँ Uttarakhand में चलने वाला है।
चलिए, फ्री पे बात नहीं होगी और अध्यात्म पे बात नहीं होगी। अध्यात्म ये वैसे ही पहले से ही स्टेट अध्यात्म का है। और कांग्रेस, कांग्रेस वाले भी अध्यात्म पे कितना बोल दीजिए, आपने तो बोल दिया उनके, उनके आदमी है।
सर, सर असवाल जी, आपने अभी खुद ही कहा कि सिग्नेचर कांग्रेस का। मैं बताना चाहूंगा आपकी जितनी भी योजनाएं, जितनी भी योजनाएं आज तक है, जितनी भी योजनाएं हैं वो सब कांग्रेस की है।
मैंने आपकी उपल-, मैंने तो आपकी उपलब्धियां गिना दी।
अगर आज हमारे बड़े भाई मोहन पेटवाल जी जो योजना जमुना से जो पानी आने की बात करते हैं वो भी कांग्रेस की योजना थी, और जितने भी काम आज मसूरी में भी हुए हैं वो सारी कांग्रेस की योजनाएं थी।
नहीं, मैं दिल्ली के गिनाया अभी, मैं Uttarakhand के सब गिना दिया।
देखिए सर, क्योंकि आज चर्चा का विषय मसूरी विधानसभा है तो मैं चाहूंगा कि मसूरी विधानसभा में बात होनी चाहिए, हम दिल्ली पे बात ना करें।
जी जी, उन, उनके पास कुछ और है नहीं ना अभी।
लेकिन ये सर अब
आज तो वो पंजाब में भी स्वास्थ्य और वो फ्री करके आ गए लोगों को एक तरह से
जी जी आज केजरीवाल जी ने वहां भी घोषणा की है कि
देखो, देखो, वो नई पार्टी है, नई पार्टी है तो वो अपने मॉडल की बात करेंगे ही, जहां उन्होंने अच्छा किया है वहां की बात करेंगे। उनकी तारीफ भी होनी चाहिए, शिक्षा के ऊपर उन्होंने काम किया है, एक शिक्षा का अलग मॉडल उन्होंने तय किया, मतलब दिखाया है लोगों को, तो उस पर तारीफ भी होनी चाहिए। अच्छा, कभी, अच्छा मैं सभी, सभी, सभी दलों से एक चीज मैं पूछना चाहता हूँ आप लोगों से, कभी जब कोई अच्छा, अच्छा काम करता है, बीजेपी अच्छा काम करती है, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, आप लोग मंच पर आके एक दूसरे की तारीफ क्यों नहीं करते हो? मुझे ये, ये चीज समझ, क्यों नहीं करते हो, क्यों नहीं बोलते हो कि हाँ मैं मनरेगा योजना, आप लोगों की योजना, ये लोग उसे आगे बढ़ा रहे हैं, इन कांग्रेस की योजना बढ़ा हो रहे हैं, तो इसी तरह से इनकी योजनाएं, इनका, इनका काम, इनका काम तो बड़ा, थोड़ा सा जनता, जनता को, आप लोगों का, आप लोगों का ये विश्वास कि हाँ ये योजना अच्छी है, हम इसको आगे लेके जा रहे हैं, ये इन्होंने अच्छा काम किया, ऐसा भी तो कभी बोल दीजिए। जी हाँ जी, मैं आप, आपकी बात आपको लेके चल रहा हूँ जी,
निश्चित ही जो अच्छा काम करता है उसकी तारीफ होनी चाहिए। और
तो कर दीजिए ना प्लीज प्लीज प्लीज।
लेकिन तारीफ तभी तो करेंगे जब कोई काम करेगा।
अच्छा, मनरेगा अच्छा नहीं है?
मनरेगा बिल्कुल अच्छा है। और देखिए देखिए दे, देखिए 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 मनरेगा देखिए
चलिए चलिए, तालियां बजानी चाहिए मनरेगा के लिए। जी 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 जी,
दे, देखिए मनरेगा अच्छी योजना है, लेकिन आज उसके अनुसार जो मतलब जो चीजें अच्छी है हम उसको मानते हैं अच्छी है।
जनता से सवाल लूंगा, जनता से। हाँ जी, अरे आप आगे आइए ना, आगे आइए, उनके आपकी आवाज भी तो पहुंचानी है मुझे वहां तक। जी
ये जितने भी बैठे हुए हैं चोर चोर मसूरे भाई हैं।
जी, अरे ऐसा ना बोलिए।
जी बिल्कुल चोर चोर मसूरे भाई है।
अच्छा,
इन्होंने जो भाजपा सरकार चाहे यहाँ पर स्टेट में हमारे, चाहे वो केंद्र में बैठी हुई, इन्होंने सिर्फ जुमलेबाजी करी है।
हाँ, अच्छा, हम्म
इसने ये कुछ भी नहीं कर सकते। आपको गुजरात की बात याद होगी, जब कोरोना आया, कैसे आया, तो जो अमेरिका का राष्ट्रपति इन्होंने बुलाया रखा था और झुग्गी झोपड़ी वालों को इन्होंने बंद कर दिया, दीवार खिंचा दी, वहाँ से अमेरिका से ये कोविड यहाँ पर आया।
हम्म हम्म हम्म
और नहीं नहीं, एक चीज, एक, एक चीज मैं आपको बताऊं, यहाँ पर जब से चाहे कांग्रेस की सरकार रही है, चाहे भाजपा की सरकार रही है, चाहे आम आदमी बैठे हुए, ठीक है, ये दिल्ली तक ही सीमित है और Uttarakhand में कोई काम नहीं हुआ, किसी तरीके के काम नहीं है।
चलिए चलिए, Uttarakhand समस्याओं पे बात करो ना आप, समस्याएं क्या है आपकी? हाँ जी। हम्म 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 हम्म।
वो सरकार निकम्मी है, वो सरकार बदलनी है। सबसे बड़ी
अरे रोजी रोटी दे ना सके वो सरकार निकम्मी है, जो दे ना सके उसको बदलना है। मैडम आप बहुत सुंदर लग रहे हैं। जी जी बताएं, आप बताएं।
मैं हमने क्या बोला, हमारी सरकार तो बहुत अच्छा काम कर रही है।
अच्छा, बीजेपी या कांग्रेस की क्या था?
हाँ, भाजपा, हाँ जी, बीजेपी, बीजेपी, हाँ, बीजेपी से।
बीजेपी, बीजेपी, बीजेपी के समर्थक।
और हाँ जी, और जैसे फ्री फ्री करेगा, सब चीज फ्री देंगे तो नौकरी करने की क्या जरूरत है?
जी
बिजली फ्री, राशन फ्री, हर चीज फ्री, तो नौकरी की क्या जरूरत है फिर?
जी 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 जी, सब फ्री, सब फ्री, तो नौकरी करने की जरूरत ही क्या है। हाँ जी, आप कोई और? हाँ जी, हाँ जी,
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो अभी कांग्रेस के और आम आदमी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि सारी योजनाएं कांग्रेस की है।
हाँ जी, जी, हम्म
एक धारावाहिक आता था मुंगेरी लाल के सपने।
हम्म
कांग्रेस ने केवल मुंगेरी लाल के सपने इस Uttarakhand को दिखाए थे और उनको धरातल पे मोदी जी और हमारे धामी जी उतार रहे हैं।
हाँ, हम्म
और रही आम आदमी पार्टी की, उसने Uttarakhand के टूरिज्म को लेके, Uttarakhand के रोजगार को लेके, Uttarakhand के विकास के लिए कोई भी वादा ऐसा नहीं जताया अभी तक।
हम्म।
केवल दिल्ली से कदम रखा और कहा फ्री बिजली फ्री। इन
अच्छा चलिए चलिए चलिए, जनता से पूछ लेते हैं, फ्री किसको चाहिए यहाँ? हाँ जी, जोर से बोलेंगे, थोड़ा आवाज आनी चाहिए। हाँ जी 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 जी, आप बोल रहे हैं।
सर मैं दूसरे मुद्दे बात करना चाहता हूँ।
हाँ जी, दूसरा मुद्दा है, बताएं जी।
मैं ये मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब से Uttarakhand बना है तो मैं दोनों पार्टियों के प्रतिनिधि बैठे हुए हैं, उनसे ये सवाल करना चाह तीनों तीनों तो अभी आम आदमी पार्टी का तो अभी अभी शुरुआत हुई है।
हम्म दोनों तीनों बैठे हैं, बताएं। अच्छा चलो, उन्हें गिन ही नहीं रहे हो आप, गिन ही नहीं रहे हो। हाँ जी, अच्छा,
मेरा कहने का मतलब ये है कि जब से Uttarakhand बना है, दोनों पार्टी की सरकारें रही हैं, उन्होंने बेरोजगारी और उसके रोजगार के संबंध में क्या कार्य किया है और आवास के लिए क्या कार्य किया है, कितनी कॉलोनियां बनाई हैं, गरीबों के लिए कितने आवास बनाए हैं और क्यों नहीं बनाए।
हाँ हाँ हम्म। चलिए, क्यों नहीं बनाए? गरीबों के लिए आवास नहीं बनाए, बिजली फ्री नहीं चाहिए है, स्वास्थ्य के ऊपर बात होनी चाहिए। और उन्होंने तो एक आरोप और लगा दिया है, ये सब एक हैं। उन्होंने एक एक जनता में से एक आरोप और लगा कि आप सब एक हैं, चोर चोर मसेरे भाई बता दिया उन्होंने। चलिए कोई बात नहीं। हाँ जी, आप जवाब देना चाह रही थी, बताएं जी, बताएं
सर मैं एक बात कहना एक बात मैं कहना चाहूंगी, पहले तो विकास पे भी बात होगी, लेकिन मैं विधायक की परिभाषा भी बता देती हूँ।
जी।
अगर मसूरी ने जाना है तो विधायक जाना है गणेश जोशी, उससे पहले किसको ही नहीं जानता था विधायक क्या होता है, कैसा होता है। ये पहचान विधायक गणेश जोशी ने बनाई है अपनी, जो अपने कार्यकर्ता क्या पूरे जनता के लिए दुख सुख में खड़ा होता है वो विधायक होता है। आज तक यहाँ दो बार विधायक रह चुके हैं, लेकिन कोई जानता ही नहीं था कि विधायक क्या होता है। विधायक की परिभाषा अगर सीखे तो गणेश जोशी जी से सीखे कि विधायक क्या होता है।
चलिए, गणेश जोशी जी से सीखे विधायक क्या होता है।
और ये बात से सहमत भी हूँ कि पंद्रह पंद्रह साल से वो विधायक हैं यहाँ के, तो कहीं ना कहीं प्यार प्रेम उनके साथ है। तो कांग्रेस भी, कांग्रेस, हाँ जी, विधायक क्या होता है?
कि अभी इन्होंने कहा कि पहली बार पता लगा कि मसूरी में विधायक है, तो मुझे लगता है कि पहले विधायक हैं गणेश जोशी जी मसूरी के, इससे पहले कोई विधायक नहीं था। देखो इनके कहने और करने में बहुत फर्क है। अभी मैं बताता हूँ एक चीज सुनो, स्वास्थ्य में विधायक जी ने क्या करा मसूरी में, बिल्कुल जीरो। एक हॉस्पिटल हमारा सेंट मैरीज था, वो बंद करवा दिया, वो भी कोरोना काल में, जबकि उस टाइम हमें हॉस्पिटल खोलने चाहिए थे, वो बंद करवाया। दूसरी बात, भाई साहब ने कहा कि एमपीजी कॉलेज में अस्सी लाख दिए थे, ठीक है मानता हूँ दिए। एक मेरे वार्ड में सौ मीटर रोड बनाई विधायक निधि से, और आज वो रोड वहां दिख नहीं रही है। इन्हीं का ठेकेदार था, बीजेपी का ही ठेकेदार था, और बीजेपी की विधायक निधि से बनती है, और वहां आज जाके देखो वो रोड का पता नहीं है वहां।
रोड बह गई, रोड बह गई।
एक मिनट बह गई, पता ही नहीं है बनी कि नहीं बनी।
हाँ जी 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 जी, एक मिनट, इनके सवालों में रोड कहाँ गई? सौ मीटर रोड बह गई।
वो सौ मीटर रोड तो आप देख लेंगे कौन से रोड की बात कर रहे हैं, लेकिन मेरा ये कहना है कि आपने कहा कि यहाँ पर जो है स्वास्थ्य की सुविधाएं अच्छी नहीं हुई।
ढूंढ लेंगे जी, ढूंढेंगे ढूंढेंगे।
मैं आप पूछ लीजिए मसूरी के यहीं के लोग नहीं और लोगों से आप पूछिएगा कि दशकों से यहाँ पर स्वास्थ्य की जो है बहुत बुरी स्थिति थी। इसको आप जो मेंबर साहब हैं दर्शन जी, ये भी इसको मानेंगे। और रही बात जो आपने कहा कि सेंट मैरीज को यहाँ से हटाया गया, इसमें नगर पालिका के जेई ने सर्टिफिकेट दिया है कि ये गिरासू है। उसके बाद दोबारा से पीडब्ल्यू को निश्चित किया गया कि आप इसकी जो है, क्योंकि वो सेंट्रली लोकेटेड है और हर कोई चाहता है कि वहां पे बने। आज जो हॉस्पिटल वहां पर बनकर तैयार हुआ है, निश्चित ही जो है भाजपा सरकार द्वारा वहां पर किया है। और आज डॉक्टर्स हो चाहे वेंटिलेटर्स हो, ऑक्सीजन प्लांट वहां पर है। और कोरोना काल में आपने कहा कि जो है कोरोना काल में यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाएं सही नहीं रही है। मैं मानता हूं कि कोरोना काल में मसूरी के बराबर स्वास्थ्य सुविधाएं कहीं नहीं रही है।
चलिए, ऑक्सीजन प्लांट भी मसूरी में है और लोग देहरादून से आके मसूरी की तारीफ भी की है। आप हमेशा टांगी क्यों खींचते हैं?
आपने कहा स्वास्थ्य सुविधाएं बहुत अच्छी हैं यहाँ पर। यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाओं के नाम पर एकमात्र डब्बा है वो अस्पताल की बिल्डिंग, जिसके अंदर खुद डॉक्टर कहते हैं यहाँ पर गर्भवती महिलाओं को भेज दिया जाता है, रेफर कर दिया जाता है कि दून जाइए दून जाइए, एंड टाइम पे भेज दिया जाता है कि हमारे पास यहाँ पर ऑपरेशन थिएटर नहीं है। हमने कितनी बार धरना प्रदर्शन किया कि यहाँ पर डॉक्टर, खाली डॉक्टर की नियुक्ति करने से बीस डॉक्टर हैं यहाँ पर, पर बीस डॉक्टर करेंगे क्या जब वहाँ पर ऑपरेशन थिएटर नहीं है। और जो गर्भवती महिला को एट लास्ट मोमेंट पे देहरादून भेज दिया जाता है, रेफर कर दिया जाता है। और बात करते हैं राशन की, कि कौन सी सरकार ने राशन बांटा? सरकार राशन आया मंगला माता से सारा।
तो मंगला माता जी से राशन आया, मंगला माता जी भी कहीं ना कहीं बीजेपी को समर्थन करती हैं। जी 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 जी।
इसमें मैं ये कहना चाहूंगा, अभी हमारे बड़े भाई साहब ने कहा था कि इन्होंने कोई राशन नहीं बांटा है, कोरोना काल में अंदर रहे। मैं आपको बताना चाहूंगा कि पूरी पुलिस फोर्स लगा दी गई और जहां हम राशन बांटने के लिए जा रहे थे तो हमारे जो है चालान काट दिए जाते थे और इनके प्रतिनिधि उनके साथ में खड़े होकर राशन बांटते थे। तो कहीं ना कहीं हम पे जो है इस, इस तरह का दबाव बनाया गया था।
आरोप आरोप बहुत सारे हैं बीजेपी के ऊपर।
अभी भाई भाई साहब ने कहा कि सेंट मैरिज बिल्डिंग गिरासू है, उसका नगर पालिका ए ने सर्टिफिकेट दिया है, वो कोई गिरासू नहीं है। अगर वो गिरासू है तो उसके नीचे जो है आपका वो दवाइयों का सेंटर खोला हुआ है, वो क्यों चल रहा है?
बनवा दिया।
उसमें डर नहीं है?
जन औषधि केंद्र कैसे चल रहा है?
केवल जब हॉस्पिटल रहेगा तभी डर था। उसके नीचे कितने मकान है, कितने परिवार रहते हैं, उनका डर नहीं था। आपकी सरकार अगर चिंता करती है तो सबकी करनी चाहिए ना।
जी, आपकी सरकार अगर सबकी चिंता करती है तो सभी की करनी चाहिए, उसमें पक्षपात नहीं होना चाहिए। कांग्रेस से फिर एक और सवाल आपके, फिर जवाब आपसे।
देखिए, माननीय विधायक जी जो पिछले अभी मंत्री भी हैं, उनसे मात्र हमारा आपके माध्यम से ये सवाल है कि उन्होंने अपने इस शासनकाल में कितने लोगों को रोजगार दिया, कितने गरीब लोगों के लिए आवास बनाए, कितने लोगों के लिए यहाँ पे बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाएं पैदा करी, उसके बारे में ये लोग जवाब दें। जैसे कि सीटी स्कैन मशीन यहाँ पर है, क्या यहाँ लेबर का डिपार्टमेंट है, क्या यहाँ पर जो सिपन कोर्ट के लोग हैं, क्या उन उनके जैसे कितने लोग उन्होंने उजाड़े या कितनों को बसाने का इनका जो है प्लान है, उसके बारे में जवाब दें।
जी, जवाब दें।
देखिए, पहले तो जो मेंबर साहब ने कहा कि जो सर्टिफिकेट है उसका जो है, जो यही तो हमारा कहना है कि नगर पालिका का जेई उसको कहता कि गिरासू है, ऊपर के दो मंजिल तो गिरासू हो गए, नीचे तीन मंजिल हैं वो ठीक है। हमारा प्रश्न यही तो है कि वो गिरासू कैसे हो जाएगा ऊपर का दो मंजिल, क्योंकि उसके पीछे कुछ और मंशा है।
चलिए, मनसाओं पे क्वेश्चन उठाए। अच्छा, एक चीज बताएं, यहाँ सभी क्या टूरिस्ट हैं क्या जनता में? तो फिर अपने मुद्दे क्यों नहीं आ रहे हैं आपके बाहर? घूमने आए क्या सही सर हैं? जी बताएं।
थोड़ा सर महंगाई पे बोलना चाहूँगा।
जी जी, वो करें ना सीधा, यही तो मौका है जिसमें आप पूछ सकते हो।
हाँ, महंगाई 2014 में बड़े नारे जो है भाजपा के लोगों ने दिए, बहुत वही महंगाई की बार, अब की बार भाजपा सरकार।
हम्म, भाजपा।
चार सौ रुपए का सिलेंडर आज हमें हजार रुपए में मिल रहा है और पेट्रोल जो है पैंसठ रुपए का कांग्रेस के टाइम में था, आज आप देख ले सौ के पार हो चुका है।
हम्म,
तो थोड़ा सा जरा मैं पूछना चाहूंगा क्या हुआ उस नारों का जो ये नारा?
क्या हुआ, क्या हुआ नारों का? बीजेपी से कुछ, बीजेपी से, बीजेपी से सवाल, सौ रुपए लीटर तेल, बेरोजगारी, बेरोजगारी दर बढ़ गया है, कहां से भराएगा वो तेल? एक हजार रुपए का सिलेंडर, बेरोजगारी चरम सीमा ऊपर, बिल्कुल ठीक है। आज स्मृति ईरानी जी सिलेंडर और चूड़ियां ये सब भेजा था उन्होंने, आज कहाँ है वो? कहाँ इन लोगों की बात क्यों नहीं हो रही है आज?
सर बात हो रही, मैं बात करती हूँ कि आज से 10 साल 5 साल पहले की बात करते हैं, 500 रुपए का सिलेंडर ये बात करते हैं, आज इंक्रीज किसी की सैलरी सरकारी कर्मचारी
एक एक मिनट, एक एक मिनट, पांच साल में आप कहते हो डबल होना चाहिए, पांच साल में डबल हो जाना चाहिए?
अगर, अगर एक मिस्त्री 200 रुपए था, आज वो दिहाड़ी 700 रुपए ले रहा है, कहीं ना कहीं उसका भी फायदा हुआ है ना, ऐसा नहीं हुआ है।
कमाई भी डबल होनी चाहिए, खर्चा ही खर्चा डबल होना चाहिए।
आप एक तरफा क्यों देख रहे?
हाँ जी, एक आपके बीजेपी में, बीजेपी से ले लेता हूँ।
दूसरी बात सर, मैं स्वास्थ्य पे बात करती हूँ। आज जन औषधि जगह जगह प्रधानमंत्री मोदी जी ने जब जन औषधि का लाभ पूरे देश ले रहा है, जो पत्ता आपको 100 रुपए का मिलता है वो 20 रुपए में 10 रुपए में मिल रही। आज गरीबों को कितनी राहत मिली है।
चलिए, आप कहते हैं गरीबों को राहत मिली है, पांच सौ रुपए पांच साल में डबल हो गया, और मजदूरों की दो सौ से सात सौ हो गई, पांच सौ हो गई। हाँ जी, आप बताएं थोड़ा सा।
देखिए, जो पेट्रोल और इसकी बात करते हैं वो निश्चित ही जो है वो एक क्रूड ऑयल और एक्सटर्नल पे डिपेंड करता है, लेकिन जो बात यहाँ पर की गई कि जो है रोजगार के रोजगार से संबंधित जो है अभी वो माननीय मंत्री जी उपनल के अभी मंत्री हैं, उनके द्वारा ये कहा गया है कि भाई जो हमारे Uttarakhand के लोग हैं उनका जो है मूल निवास उसमें लगेगा ताकि यहाँ के लोगों को लाभ मिले। वही नहीं, अभी वर्तमान के मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि जो चौबीस हजार रिक्त पद हैं उनको बहुत जल्दी भरा जाएगा और पंद्रह हजार पद जो दो महीने के अंदर जो है उनको भरने का काम किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं रोजगार,
तो सौ सौ रुपए से आप सहमत हैं? सौ रुपए और हजार रुपए से सहमत हैं आप?
देखिए जो मैंने कहा ना, जो मार्केट है वो खाली यहाँ पे डिमांड नहीं करता, वो क्रूड ऑयल का है, तो इंटरनेशनल मार्केट पे उसका फर्क पड़ता है। और वो कोई कोई भी व्यक्ति हो, चाहे कांग्रेस सरकार हो कोई भी सरकार हो, कौन चाहेगा कि अपने टाइम पे जो है कोई जो महंगाई बढ़े।
तो उस टाइम पे उस टाइम पे आप लोगों ने धरना प्रदर्शन करके सिलेंडर उस टाइम पे क्यों किया था? चूड़ियां क्यों भेजी थी? क्यों सिलेंडर आप बग्गियों के ऊपर लेके घूमे? गाड़ियों को आपने बग्गियों पे रख दिया कि आप, ये क्यों हुआ?
देखिए ये तो जब भी जब भी विपक्ष में होगा, इतना सब कुछ काम जो है मसूरी विधानसभा में हो रहा है तब भी कहते हैं कि कुछ नहीं हो रहा है, तो ये तो विपक्ष का है।
चलिए, मतलब आपका कहना है एक दूसरे पे आरोप तो हम लगाते ही रहेंगे, चाहे काम हो या ना हो। पर पर मैं बता दूं आपको मैडम, आपको बता दूं कि पांच सौ रुपए आपका कहना है कि क्या इसका हजार रुपए का सिलेंडर जायज है, हजार सौ रुपए का तेल जायज है, तनख्वाहें बढ़ी हैं। आप शायद दर्द नहीं समझे अभी भी। दर्द ये है कि आज के कोरोना काल का वास्ता देते हुए लोगों ने तनख्वाहें घटा दी हैं। मेरी बात से सहमत हो तो बताएं। तन, तनख्वाहें घटा दी गई हैं, ठीक है, और बोला गया है इंक्रीमेंट के नाम पे कुछ नहीं, वर्क फ्रॉम होम कराया जा रहा है, प्राइवेट कंपनियां उस चीज का फायदा ले रही हैं, आठ घंटे की शिफ्ट को चौदह चौदह घंटे में कन्वर्ट करके तनख्वाहें घटा के मजे मजे कर रही हैं। आपकी सरकार इस पे कुछ नहीं बोलती है। कहाँ जाएं बेरोजगार, कहाँ जाएं युवा? ये खड़े हैं आपके सामने युवा, ये ये युवा खड़ा पूरा देश, ये देश खड़ा पूरा। जी बताएं।
भाई जी, जैसे हमारे अध्यक्ष जी ने कहा अभी कि सा, सा, कुछ पद रिक्त पड़े हैं उन्हें भरा जा रहा है, तो जो इनके मंत्री जी है उन्होंने साढ़े चार साल पूरे Uttarakhand की रो, रो, जो बेरोजगारी है उन्हें ठगने का काम किया है।
देखिए, बेरोजगार युवाओं ने ठगने का काम किया है, इनका कहना। मैं कांग्रेस से कांग्रेस से ही पूछता हूं। अब ये लोग तो आजकल पंजाब में बिजी है ना, तो पंजाब में कहीं इनको अपने आदमी ढूंढने पड़ रहे हैं, कोई कैप्टन साहब कहीं, कैप्टन साहब अपना शिप लेके या क्या लेके कहाँ चले गए हैं पता नहीं।
देखिए, ये भाजपा लोकतंत्र की हत्या करने वाली पार्टी है। जिस तरीके से इन्होंने मध्य प्रदेश में, गोवा में, नॉर्थ ईस्ट में उसी तरीके की चाल जो है ये जैसे Uttarakhand में भी इन्होंने किया था। Uttarakhand के भी दस विधायक ये खरीद कर हमारे साथ कांग्रेस के ले गए थे।
बिकते तो आप लोग हो ना, बिक, बिकोगे आप, खरीदेगा तो कोई मोल भाव तो कोई ना कोई करेगा ना।
उसी तरीके से उसी मेरी मेरी पूरी उसी तरीके से ये सारा का सारा पंजाब में भी काम कर रहे हैं, वहां कांग्रेस को कमजोर करने का काम कर रहे हैं।
सुनिए सुनिए सर सर सर, मैंने अभी हरीश रावत जी का इंटरव्यू किया था, तो उन्होंने भी एक बड़ा अच्छा बोले, मेरे संपर्क में भी हैं बीजेपी के कुछ लोग, तो वो क्या फ्री में संपर्क में खरीदने का आरोप लगाते तो आप लोग क्या फ्री में हो?
कांग्रेस के लोग जो अपने साथ जोड़ते हैं सैद्धांतिक रूप से जुड़ते हैं, कांग्रेस सबको साथ ले लेके चलने वाली पार्टी।
अरे सिद्धांत से सिद्धांत, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कितने लोग मानते हैं पार्टियां सब सिद्धांतवादी हैं यहाँ पर, बताएं जरा, कितने लोग मानते हैं पार्टियां सिद्धांतवादी हैं?
लेकिन
हाँ जी, आप लोग तो आप लोग तो सिर्फ वादे और कोशिश करते हैं, सिद्धांत कहाँ है आप लोगों के?
सीधे आता है सर, दिल्ली में विकास देख लीजिए, जितने भी वहाँ की पब्लिक अगर चाहती तो बीजेपी और कांग्रेस को वोट देती, लेकिन शीला दीक्षित को सीधा बाहर।
अरे आपको ऑप्शन, आपको देखो, आपको वोट दिया है ना, आपको आपको वोट दिया है, उस वोट आपको वोट इसलिए दिया है कि एक नया नया चेहरा देखेंगे कि हो सकता कुछ नया करे, पर ऐसा कुछ नया हुआ नहीं है वहां पर भी।
सर श्रीमान जी, आप आज की डेट में अगर स्कूल में भी जाएंगे, दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल में आप चले जाइए, वहाँ की
अब बुजुर्गों को बुजुर्गों को कहाँ भेजूं, स्कूल भेजूं?
लोगों को हम लोगों ने स्पेशल सेवाएं वहाँ स्टार्ट की है। वो चारधाम यात्रा उनके लिए फ्री है, महिलाओं के लिए बसों में फ्री है, इतनी सारी सुविधाएं आम आदमी पार्टी देती है। सरकारों का काम होता है समाज को सुविधा देना, ये काम नहीं होता कि आप समाज से टैक्स इकट्ठा करके अपने होटल विदेशों में बना लो, इनकी फुटबॉल बना के रखो। कांग्रेस और बीजेपी ने एक ही काम किया है।
केजरीवाल जी का परिवार कहाँ है?
केजरीवाल जी का परिवार दिल्ली में ही है।
दिल्ली में है पक्का?
हाँ, दिल्ली में है जी,
देख लेना, देख लेना।
दिल्ली में ही है। अब इनके ये हाल हो गया है, समाज किसी जनप्रतिनिधि को चुन के भेजते हैं, जाके लास्ट में वो बीजेपी में मिल जाते हैं। समझ नहीं आती क्या गठजोड़ इन दोनों पार्टियों का चल रहा है, स्थिति खराब है।
चलिए, और इनका गठजोड़ चल रहा है। ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं बीजेपी के, आप बीजेपी के सपोर्टर, सीट थोड़ा कम वम हो गई तो कौन किसके पास जाएगा कुछ पता नहीं। जी आ, आ, आप बोल, हाँ आप
मैंने कहा बोलते हैं बोलते हैं भैया।
आप गढ़वाली में भी बोल सकते हो कोई, हाँ।
हाँ नहीं नहीं बो, बोलते बोलते हैं कहाँ है, पहले ढाई रुपये बिजली थी घर की, अब पाँच कर दिया। फिर जब ये वो हुआ कोरोना है, तब वो बोला कि फ्री करेंगे फ्री करेंगे, कोई फ्री नहीं है, लालच दिया दो दो महीने।
अरे वो बीजेपी वाले कहते हैं, मैं आपको बात का जवाब देता हूँ। बीजेपी वाले कहते हैं कि इनके इनके गड्ढे बढ़ते बढ़ते हम लोगों को टाइम लगेगा। ये यूनिट ग्यारह रुपए होनी चाहिए थी अभी तक, अगर इनके इनके हिसाब से चलते। हम तो साढ़े सात या सात रुपए में अटके हैं या पांच रुपए में अटके हैं। चलिए अब और कोई सवाल आप आप लोग कोई लेना चाहते हो? हाँ जी, पत्रकार महोदय भी कोई है यहाँ पर? हाँ जी, जी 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 जी, हाँ जी बताएं, आपका कोई था?
हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ, जो महंगाई की बात कर रहे हैं ना, जब कांग्रेस की सरकार थी उस समय इतनी महंगाई नहीं देखी थी हमने तो, ठीक है जी।
जी।
और अब हम इतनी महंगाई देख रहे हैं कि रोटी खाना मुश्किल हो,
तो बोल तो रहे हैं वो पांच साल में डबल होती है हर चीज।
तो डबल होते गई, अब, अब पा-, पाँच साल और दे देंगे इन्हें तो ट्रिप-, ट्रिपल हो जाएगी, पंद्रह सौ रुपये का वो गैस सिलेंडर हो जाएगा, आटा जो अडानी को दे दिया, तेल अडानी को दे दिया, सब चीज़ दे दी ना अडानी को, पूरा देश ही अडानी को भेज दिया, लाल किला जिसने भेज दिया हो।
लाल किला भी बिक गया जी। हाँ जी, लाल किला बिक चुका है इनके हिसाब से। जी जी जी, हाँ जी, और कोई कोई और कोई? हाँ जी, हाँ जी, अरे आप बताएं साहब। हाँ जी,
अगर मसूरी के परिप्रेक्ष्य में बात करी जाए तो मसूरी में विधानसभा इस समय विधायक गणेश जोशी के पास है। मंत्री बनने के बाद कई काम उनके जरूर हुए हैं, परंतु जो योजनाएं उनके द्वारा आई है, खासकर अगर जैसे सीवरेज योजना पूर्व में चली गई, आज तक पूरी नहीं हुई, उसको लेकर कई बार उनके द्वारा विधानसभा स्तर पर भी सवाल करे गए। और अगर पेयजल की बात करी जाए तो पेयजल को लेकर 120 करोड़ की योजना यहाँ पर लाई गई है, परंतु योजनाएं तो लाई गई हैं, परंतु जो उसका काम होना चाहिए था, जिस गति से काम होना चाहिए था, उस गति को यहाँ देखने को नहीं मिल रहा है। जो योजनाएं मैंने, क्योंकि पेयजल पे बहुत बड़ा सवाल मैं इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि मैं खुद एक पत्रकार हूँ, मैं उसको कवरेज कर रहा हूँ। जिस तरीके से काम यहाँ पर चल रहा है वो बिल्कुल उसका जो गुणवत्ता है, मैं उस गुणवत्ता से बिल्कुल संतुष्ट नहीं हूँ। और इसी को लेकर मेरा भी सवाल कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी से जरूर है कि मसूरी का विकास जरूर हो रहा है, परंतु उसको व्यवस्थित तरीके से करें तो और बेहतर किया जा सकता है।
चलिए, इन्होंने कहा कि गणेश जोशी जी काम तो कर रहे हैं, व्यवस्थित होके काम करें तो बहुत अच्छा रहेगा। और दूसरी जी कांग्रेस की भी तारीफ है, होई जालू होई जालू, कर लू कर लू, हाँ ये ये यून यून बोली, हाँ हाँ।
जी से, माननीय विधायक जी से और उनके जो भी समर्थक हैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि मसूरी विधानसभा ने में गणेश जोशी जी ने क्या किया, मुझे बता दिए, बताइए क्या किया। क्योंकि जो पार्किंग बन रही है वो कांग्रेस की देन, टाउन हॉल कांग्रेस की देन, ये ट्रॉली हमारी कांग्रेस की देन, कंपनी गार्डन कांग्रेस की देन, गन हिल कांग्रेस की देन, फिश एक्वेरियम कांग्रेस की देन।
तो सत्तर साल,
क्यों क्यों नहीं? ये ट्रॉली कांग्रेस की देन है, हुकम सिंह जी की देन है, कॉलेज कांग्रेस की देन है। आप बताइए, बताइए विधायक जी ने इस विधानसभा के लिए क्या किया, बताइए मुझे।
चलिए, इनका कहना है जितनी भी जहां जहां आप बैठे हैं, जहां आप बैठे हैं वो कांग्रेस की देन, जो ट्रॉली चल रही है वो कांग्रेस की देन। कौर साहब, मैं आपसे बात करता हूं कि आपसे पूछता हूं कि सरकारें बदलती रही, इसी तरह से अगर काम जो रोके जाएंगे एक दूसरे के, ये जनता का क्या होगा? ये पैसा किसका है? आप लोगों का है क्या?
बेवकूफ बनती आ रही है जनता, तो बेचारी भुगत पार्टियां बना रही है, परंतु भाजपा सरकार बना रही है।
तो बेवकूफ कौन बना रहा है? पार्टियां तो बना रही हैं उसको।
अब तो भाजपा ने बनाया, अब कांग्रेस
चलो, अब तो अब तो भाजपा सरकार बना रही है, हमारा टर्न आएगा तो हम बनाएंगे या नहीं बनाएंगे, इनके शब्दों में अभी मैं जाऊंगा नहीं। जी जी
देखिए, अभी मैडम जी कह रही थी कि अब तो भाजपा बना रही है, इसका मतलब पहले आपने बनाया।
हाँ जी जी जी।
और दूसरा जो जित, जितने जितना <laughs> ठीक है, तो इसलिए कह रहे हैं कि आप तो भाजपा बना रही है, पहले हमने बनाया है। और जितने जितने कार्य आपने गिनाए हैं ये सब आजादी के बाद के आज तक के कार्य हैं। मैं यदि पिछले 10 साल या 15 साल की बात करूं, आप रोजगार की बात कर रहे थे, मैं पूछना चाहता हूं कि पिछली बार जो 10 साल जो कांग्रेस के यहाँ पे विधायक थे, वो उनके द्वारा कितने रोजगार यहाँ पे उपलब्ध कराए गए?
के बाद ऐसा हुआ है देश में कि सत्ता पक्ष से विपक्ष से प्रश्न पूछा जाए। अरे भैया, आपको इसलिए तो गद्दी दी थी कि कांग्रेस ने गलत काम किया, आपको इसलिए गद्दी दी थी, लेकिन आप उल्टा प्रश्न हमसे पूछते हैं। नेहरू आ जाता है, राहुल गांधी आ जाता है।
गलत, अच्छा अच्छा अच्छा, एक चीज बताएं, गलत काम किया था?
नहीं, गलत काम देखो नहीं किया था गलत काम, लेकिन यह है कि प्रश्न तो सत्ता पक्ष से पूछा जाना चाहिए ना।
नहीं, प्रश्न सत्ता पक्ष से होगा और सत्ता पक्ष से कठिन कठिन प्रश्न होंगे, ठीक है। पर पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर Uttarakhand में Uttarakhand में पांच साल आप, पांच साल आप, पांच साल आप, पांच साल आप, आप क्या आप
आप आपके माध्यम से एक सवाल भाजपा के लोगों से पूछना चाहेंगे कि ये क्यों हर चीज को जो सरकारी संपत्ति है उनको प्राइवेट में क्यों दे रहे हैं? ये गेल बेच रहे हैं, रेल बेच रहे हैं, भेल बेच रहे हैं, ये प्राइवेट में क्यों दे रहे हैं? अगर इनके बस का सरकार चलाना नहीं है, ये सारी संपत्तियों को जो कांग्रेस के लोगों ने आम जनता के पैसों से कमाई संपत्तियां हैं, ये सरकार बेच क्यों रही है? अंबानी और अडानी का पेट क्यों भर रही है? इनसे ये सवाल पूछा जाए।
रेल बेच रहे हैं, गेल बेच रहे हैं और भेल बेच रहे हैं। भेल तो बेचने का, वो तो रोजगार में आ गया ना, वो तो रोजगार में आ गया, वो तो रोजगार में आ गया।
देखिए देखिए ऐसा है ऐसा है मैं मैं अपने स्तर की बात करना चाहूंगा कि जो हमारे मसूरी से और मसूरी विधानसभा की बात मैं करूंगा तो य, यदि यदि बेचने की बात ये करते हैं प्राइवेटाइजेशन को, तो क्या तो इको बैरियर को क्या नगर पालिका ने बेचा है?
तो वो प्राइवेटाइज क्यों किया? आ, आज आज की डेट में यदि नगर पालिका में यदि सबसे ज्यादा मेंबर हैं तो कांग्रेस के हैं। बिना बिना उनकी सहमति के बिना उनके सहमति के बोर्ड में चीजें पास नहीं हो सकती हैं। इसलिए इसलिए हकीकत ये है कि प्राइवेटाइज करके जो लीकेज होती है गवर्नमेंट की, उसके कहीं ना कहीं लाभ मिलता है।
मैं तो यही कहूँगी, जब से 20 साल से बीजेपी और कांग्रेस गरीब जनता को ठगती ही आ रही है और कुछ भी काम नहीं किया। आप लगा लो पटड़ी वाले को देख लो क्या हाल कर दिया, बेरोजगार बना दिया उनको। पटड़ी वाले बेचारे एक टाइम रोटी अपने घर में नहीं बना सकते, उनका हाल पूछे क्या कर दिया उन्होंने।
बीजेपी और कांग्रेस दोनों से सवाल है इनका। इनका ये कहना है कि आप लोगों ने लोगों को बेरोजगार कर दिया, लोग ये पटरी वाले एक समय का खाना भी अपने घर में पूरे तरीके से नहीं बना सकते। ये सही बात है तो आप भी इसमें शामिल हो, सही बात है तो आप भी शामिल हो, ठीक है। इनका प्रश्न दोनों दोनों पार्टियों से था कि पटरी कोरोना काल में कोरोना काल में आपकी पार्टी सत्ता में है, इसलिए मैं आपकी बात करूंगा। आप लोगों ने बोल दिया सबको तनख्वाहें देना, सबको रोजगार देना, ये करना वो करना, पर किसी ने ब्याज माफ नहीं किया, किसी ने ये नहीं बोला कि आपके कारोबार नहीं चल रहे हैं तो आप अपना इंटरेस्ट, हम इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगा, सिर्फ उनको वेव ऑफ किया गया टाइम पीरियड का, तीन महीने का वेव ऑफ दे दिया गया। तो सरकार से सवाल तो होंगे लोगों के। अगर अच्छा, सबसे बड़ी बात मैं आप सभी से बोलना चाहता हूं, ये जो है ना, जब वोट देने जाते हो यहाँ निशान लगता है, और जब आप अपनी बात रखना चाहते हो ना तो आपके हाथ में एक मोबाइल है, उस मोबाइल के जरिए आप अपनी बात दूर दूर तक पहुंचा सकते हो। वो पिछले पिछले पांच साल वाला जमाना गया, ये सोशल मीडिया, ये इलेक्शन पूरा सोशल मीडिया पर लड़े जाने वाला है। आगे आगे चल के आप सोच लीजिए, एक एक आदमी की पावर अगर उसके उसके उसमें ढाई सौ नंबर है ना, तो ढाई सौ वोट आपके हाथ में है। तो आप लोग इनको अपनी पावर दिखाएं कि आप लोग हो क्या चीज। ये सोशल मीडिया का टाइम है, तो इन लोगों से अपने प्रश्न करें, अपने जवाब के लिए अपने अपना समर्थन दिखाएं कि हाँ हम में है दम, हमारे मोबाइल में दम है, तो आप ये काम कीजिए।
इन्हें, इन्होंने डिग्री कॉलेज के परिप्रेक्ष्य में बोला, डिग्री कॉलेज में ये कह रहे हैं कि ये नगर पालिका है, शासन से इसकी नियुक्ति इन्होंने रुकवा रखी है। इन, इन, इनके उस, उस शिक्षा मंत्री, शिक्षा, शिक्षा मंत्री पूरे प्रदेश के भीतर एक भी भर्ती नहीं करवा पा रहे।
शहीद स्थल पे खड़े हैं हम लोग, हम शहीद स्थल पे खड़े हैं। आज Uttarakhand जिन्होंने जिन्होंने आजाद कराया, Uttarakhand अलग बनाया, रो रहे होंगे ये लोग आप लोगों की लड़ाई देख के, रो रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि ये मूर्तियां नहीं है इनमें, इनको आपने कहीं ना कहीं पे इनको स्थान दिया है, तो ये सोच रहे होंगे कि क्या मैंने ये Uttarakhand बनाया था जहां पर ये आके अपनी राजनीतिक रोटियां सेकेंगे। और सिर्फ जनता की बात नहीं होगी, जनता का दर्द, बेरोजगारी, रोजगार, पुल, रोपवे सब गायब हो गए। ये ये तो नहीं देखा था Uttarakhand के इन लोगों ने, इन लोगों ने कुछ अलग सोचा था। जी
पूछना चाह रही हूँ, ये जो कह रहे हैं पटरी वालों को क्या कर दिया, बेरोजगार कर दिया, तो मैं पूछना चाहती हूँ माननीय विधायक जी ने, उन्होंने वेंडर जोन क्यों नहीं बनाया? क्यों नहीं बनाया वेंडर जोन गरीबों के लिए?
वेंडर जोन क्यों नहीं बनाया जी? वेंडर जोन, वेंडर जोन के आपसे
देखिए, इसमें लगातार कई बार चाहे इस कार्यकाल की बात हो चाहे पहले हो, यहाँ पे अधिकांश जमीनें जो है नगर पालिका के पास है। नगर पालिका जो है जमीन दे, उसमें जो ये बात हुई थी कि नगर पालिका जो है जमीन देगी तो उसमें जो है वेंडर जोन जो है सरकार बनाएगी।
सरकार बनाएगी वेंडर जोन, जल्दी बनेगा जी वेंडर जोन इनके मुताबिक। हाँ जी, आम आदमी आप बनाने वाले वेंडर जोन?
श्री श्रीमान जी, अगर हमारी सरकार अगर Uttarakhand में आ गई तो इन्हें दिल्ली की तर्ज पर जो काम हमने दिल्ली में किया उसी प्रकार का हम लोग काम करेंगे। यहाँ पर वेंडर जोर अगर बनाने होते, चाहे कांग्रेस होती चाहे इसमें बीजेपी, इन्हें एक दूसरे को सिर्फ बोल ही सकते हैं, धरातल पे काम करने वाले कोई से नहीं है इन दोनों में से। जब थर्ड फ्रंट यहाँ आके काम करेगा, इन लोगों को पता चलेगा कि समाज को भी पता चलेगा कि काम कैसा होता है। हम लोग काम करने में विश्वास रखते हैं, ये लोग सिर्फ कोई जुमलेबाजी में विश्वास रखते हैं। दूसरे बात एक दूसरे को,
अरे आपके लोग तो आपको छोड़ छोड़ के, कुमार विश्वास का क्या हुआ? इतना अच्छा आदमी आप लोगों ने छोड़ दिया, क्या हुआ कुमार विश्वास का? आप लोग बोलते हैं पार्टी, आप लोगों में खुद एकता नहीं है।
वेंडर जोन, वेंडर जोन की बात मैं करूंगा। पाली भाई साहब ने कहा, बीजेपी के हमारे बड़े भाई, कि पालिका की जमीन अक्सर पालिका की जमीन है और पालिका जमीन नहीं देती है। पालिका ने कभी जमीन देने से मना नहीं करा। अभी पिछले साल जो है सिप्पन कोर्ट को हटाया गया, पूरे घर तोड़े गए और पालिका से जमीन मांगी गई, पालिका ने तीन बार जमीन दे दी, पर विधायक जी ने आज तक एक ईंट नहीं रखी। तो पालिका का दोष यहाँ पालिका का नहीं है, विधायक जी का। और एक चीज मैं और कहूंगा कि भाई साहब ने कुतुब मीनार और लाल किले की बात जो है इको बैरियर से तुलना करी। इको बैरियर का भाई साहब हमेशा टेंडर होता है, वो पहले से प्रक्रिया में है। क्या लाल किले का टेंडर होता था पहले? आप ये जनता को ऐसे मत, मत बरगलाए, आप जनता को बेवकूफ बनाते हो। ये बातें बीजेपी की रहती हैं और हमेशा रहेंगी।
चलिए, उनका जनता जनता से आया है कि स्थानीय मुद्दों पे बात करें। लाल किले और कुतुब मीनार की बात बाद में होगी, दिल्ली से हो जाएगी। जी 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 जी, लाल बिल्कुल स्थानीय मुद्दों के ऊपर बात करें। सत्ता पक्ष कुछ कहना चाहते हैं जी।
मैं ये कह रहा हूँ कि यदि कांग्रेस ने बनाई थी तो बीस हजार लोग लेके जो है माननीय विधायक जी ने जब धरना दिया तब उसमें जो है स्वीकृति मिली। जब कांग्रेस को बनानी थी तो धरने की जरूरत क्या पड़ती, वो क्यों बीस हजार आदमी वहां इकट्ठा हुआ, तब जाके वो पार्किंग सैंक्शन हुई और वो भी तेरहवें वित्त आयोग से है वो। दूसरी बात, आपने कहा कि कुतुब मीनार, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं इस बात का जवाब दे रहा हूं कि जब जिन्होंने कहा है कि प्राइवेटाइज किया जाता है तो इस, ये गलत है, तो मैंने ये कहा है कि बोर्ड जो है नगर पालिका की है, यदि यहाँ पर भी प्राइवेटाइजेशन होता है तो कहीं ना कहीं अच्छे के लिए होता है कि क्योंकि उसमें आमदनी की बढ़ोतरी होती है, लीकेज खत्म होती है।
चलिए, प्राइवेटाइजेशन इनके हिसाब से कुछ अच्छे के लिए होता है। और आगे आगे कोई सवाल जनता से, जनता से सवाल जी, कोई कौन कौन करना चाह रहा है? हाँ जी, आइए आइए, आगे आइए आप।
अब इलेक्शन का दौर है तो सब अपनी अपनी घोषणाएं करेंगे।
हाँ जी, घोषणाएं लेते हैं अभी इनकी।
सत्तर साल में जो कांग्रेस पार्टी ने जो किया है, भारतीय जनता पार्टी या आम आदमी पार्टी ने कुछ नहीं किया है। अब इलेक्शन आते हैं, शिलान्यास हो जाता है, घोषणाएं हो जाती हैं, काम कुछ नहीं होता। मैं ये पूछना चाहता हूँ सरकार से कि पाँच साल पहले कहाँ गए थे ये? आज ये आज पाँच साल बाद घोषणाएं कर रहे हैं, शिलान्यास कर रहे हैं, उसका क्या फायदा? अगर सरकार चेंज हो जाती है तो उसका शिलान्यास कौन करेगा, कौन रोड बनाएगा?
शिलान्यास, शिलान्यास वहीं रह जाएगा और शिलान्यास के बाद फिर पांच साल फिर इंतजार किया जाएगा उसमें।
आम आदमी को क्या चाहिए? रोजी रोटी, पानी, ये आम आदमी पार्टी कहती है कि हम बिजली बिजली फ्री दे देंगे, पानी फ्री दे देंगे। पानी बिजली के बाद जो आम आदमी को चाहिए रोटी, रोटी के लिए वो लड़ रहा है। आज कोरोना काल में देखो आम आदमी को सिलेंडर नहीं मिला, कितने लोग मर गए, कितने लोग मरे हैं बताओ, लोग कितने लोग मरे हैं सिलेंडर के चक्कर में। आम आदमी भटकता रहा, हॉस्पिटल में लाइन लगी रही।
आम आदमी या आम आदमी पार्टी वाले?
आम आदमी पार्टी वाले।
अच्छा,
और सरकार, हम भारतीय जनता पार्टी वाले से भी पूछते हैं कि दिल्ली में कितनी लोग, कितने लोग मरे सिलेंडर से। हमारे, हम भी दिल्ली में रहते हैं, हमारे जो रिलेटिव हैं वो सिलेंडर के चक्कर में भटकते रहे, उन्हें सिलेंडर नहीं मिला, कितने लोग मरे बताइए, इसका किसका जवाब कौन देगा?
तभी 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 तो हमने तभी तो हमने इस प्रोग्राम का नाम रखा किस्सा कुर्सी का। सब कुर्सी को सब कुर्सी की फिराक में है। आप आपको घिरने में बड़ा मजा आता है, है ना? कारण अन्ना हजारे गायब, कुमार विश्वास गायब, कुमार विश्वास के बयान आते हैं जो मेरा ना हुआ तुम्हारा कहां से होगा। तो कहां तक आप सहमत हैं? और कुमार विश्वास की नाराजगी कहां तक? वो तो जनता को देखो कन्विंस करने में माहिर है वो।
श्रीमान जी, ऐसा अगर कुमार विश्वास जी की आप अगर बात कर रहे हैं तो वो लोग हमारे केजरीवाल जी से आप इस चीज़ की डिबेट, मैं Uttarakhand की बात करूंगा बहरहाल, जो Uttarakhand के मुद्दे को लेकर आप जो हमसे सवाल जवाब जो पूछ रहे हैं, हम सिर्फ इतना बोलना चाह रहे हैं, अगर Uttarakhand में दोनों पार्टियों ने अगर कुछ काम किया होता तो दिल्ली की हमारी जो अरविंद केजरीवाल पार्टी जो हमारा संयोजक, उनकी जो विचारधारा है ये पूरे समाज में ना फैलती। इन लोगों ने जो काम किया, एक पार्टी आती है जगमग बांट के चले जाती है, दूसरी एक इनसे पूर्व वाले जो विधायक रहते हैं वो बोलते हैं भैया हो जाएगा। अगर हुआ होता तो फिर आम आदमी पार्टी आती कहाँ से रही?
चलिए चलिए मेरा, मेरा अच्छा चलिए अब प्रोग्राम खत्म होने का समय भी आ गया।
अगर फ्री वाली, फ्री वाली श्रीमान जी, अगर फ्री वाली अगर ये बात कर रहे हैं तो भारतवर्ष की पहली एक ऐसी पार्टी आई जिन्होंने समाज के लिए कुछ फ्री दिया है, और पार्टियों ने कुछ नहीं दिया। फ्री का मतलब ये नहीं जो टैक्स हमारा समाज का जुड़ के जो जाता है वही समाज को वापस दे रहे हैं।
देखिए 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 ऐसा है ऐसा ऐसा है कि मौस, मौसम बड़ा सुहाना हो चुका है, है ना?
फ्री का मतलब
अब माहौल को गर्म और मैं करना नहीं चाहता। जी जी
एक मिनट, एक चीज है, मैं मैं माननीय विधायक जी से पूछना चाहता हूँ कि हमारे पार्टी के एक हमारे युवा अभी कुछ दिन पहले यहाँ के हमारे एक गांव एक स्कूल में गए, वहाँ की जी जीर्ण शीर्ण स्थिति थी, उन्होंने फेसबुक लाइव करके विधायक जी से सवाल पूछा। विधायक जी ने उसका जवाब ये दिया कि स्कूल को हम किसी संस्था से बात करिए, संस्था उसे गोद लेके काम करेगी। विधायक जी राशन विधायक जी राशन बांटते हैं एक संस्था का, विधायक जी हर चीज संस्था को देते हैं, तो सरकार भी संस्था को दे दो, संस्था ही सरकार चलाएगी, ये सब छुट्टी लेकर घर बैठ जाए।
अच्छा चलिए संस्था, मैं एक मिनट सवाल, आप लोग चारधाम यात्रा करी है आपने?
जय राम जी की।
यात्रा की है? चारधाम यात्रा में कुछ हॉस्पिटल खुले हैं, स्वामी विवेकानंद हेल्थ मिशन, किसके हैं वो? किसके हैं वो अस्पताल?
सरकार के
किसके हैं? मैं वही आपसे पूछ रहा हूँ, किसके हैं वो अस्पताल?
तो कह रहा हूँ, सरकार के तो नहीं है।
सरकार के नहीं है ना, आरएसएस आरएसएस द्वारा चलाया जाता है अस्पताल है वो, और निःशुल्क निःशुल्क है वो, निःशुल्क निःशुल्क है वो। ऐसे एक मिनट एक मिनट, इस तरह से इस तरह से कुछ योजनाएं आप भी अपने यहाँ से करते, कुछ ऐसी संस्थाएं लाते जो निःशुल्क सेवा करती, इस तरह से कांग्रेस भी करती, तो इन जनता का भला होता ना उसमें।
आप लोग, आप लोग, आप लोग सिर्फ सरकारी पैसे के ऊपर, मेरे पे होता तो मैं ऐसा करता, मेरे पे होगा तो मैं ये करूंगा। नहीं, आप अपने, अपने, अपने फंड से भी कुछ किए, इतने इलेक्शन में फंड लगाते हो आप।
आज़ादी के टाइम पे जब से कांग्रेस आई, कांग्रेस ने इस देश को एम्स दिए, बड़े बड़े हॉस्पिटल दिए, लेकिन जब से भाजपा की सरकार आई ये सब कुछ प्राइवेट को दे रही है, ताकि हर चीज़ जो है, हर संपत्ति जो प्राइवेट आदमी के हाथ में हो और हम जो इस देश की जनता है हम भी प्राइवेट आदमी के गुलाम हो जाएं। तो ये सरकार चाहती है कि पूरा देश गुलाम हो जाए, आरएसएस चाहता है कि पूरा देश गुलाम हो जाए और आज़ादी से पहले की स्थिति में जहां हम लोग थे वही हम पहुंच जाएं। हमारा सवाल आपके माध्यम से ये है कि जब तक ईवीएम रहेगा, क्योंकि ईवीएम इनका बनाया हुआ है, ईवीएम, हाँ, ईवीएम के ऊपर जब तक चुनाव होता रहेगा तब तक ये भाजपा बैठी रहेगी और हम आप इस तरीके से जो है सड़क
देख, अरे ईवीएम, हाँ चलिए, अच्छा, जहां, जहां आप लोग जीत जाते हो वहां, वहां ईवीएम का क्या करें? जहां आप जीते हो वहां ईवीएम का क्या करें?
जीतते हैं, जहां भी चाहते हैं वहां ये जीत जाते हैं, जहां इनको लगता है कि हमें नहीं जीतना है वहां जो है ज-, जनता के पास हो, ये बटन इनके हाथ में है, बटन क्या, बिल्कुल इनके हाथ में बटन है।
हैं? ईवीएम मशीन का एक, एक तार निकाल, तार निकाल देते हैं। अच्छा चलिए, ईवीएम मशीन पे क्वेश्चन, ईवीएम मशीन पे बात, बात जी,
अगर निष्पक्ष अगर चुनाव तब तक नहीं होगा जब तक ईवीएम इस देश के अंदर रहेगा तब तक जो है निष्पक्ष चुनाव नहीं होगा। हम आपके माध्यम से कांग्रेस ये भी मांग करती है कि इस देश के अंदर चुनाव जो है दोबारा बैलेट पे हो, ईवीएम पे ना हो।
अब पर्चे छपवाने पड़ेंगे फिर से, ठीक है, फिर से पर्चे छपवाने पड़ेंगे। जहां ये जीते हैं वहां पर फिर ईवीएम मशीन फिर वहां गलत कैसे हो जाती है? हाँ जी, आम आदमी पार्टी ईवीएम मशीन रखें या ना रखें?
बैलेट पेपर से होना चाहिए एक्चुअली, बैलेट पेपर से ही इलेक्शन होना चाहिए।
हैं? और तो, अब आप तो, आप तो दिल्ली में उससे जीते हो ईवीएम।
विदेश जी कोई बात नहीं सर, जो भी हुआ है हम ये नहीं कर, हम तो तैयार है बैलेट पेपर से, हमसे किससे भी करवा लिए। आज ईवीएम मशीन को ऑलरेडी जो विकसित देश है उन्होंने रिजेक्ट कर चुके हैं, इसलिए मैं चाहूंगा कि आपके माध्यम से ये चाहूंगा कि भारतवर्ष में भी ईवीएम का होना चाहिए।
अरे ईवीएम मशीन लेके तो गए थे आप लोग, आप लोग गए तो थे दिखाने के लिए, ट्राई कुछ करने के लिए। हाँ
किया है, लेकिन उसका अभी वो विचारधारा होगी, कोर्ट केस में प्रक्रिया चल रही है अभी, उसका क्या रिजल्ट आता है, लेकिन अभी जो भी रिजल्ट आएगा वो सवा
चलो, जब रिजल्ट आएगा तब ईवीएम मशीन पे बात तभी करेंगे। चलिए चलिए मैडम, अभी समय, समय, क्योंकि आप लोगों की लड़ाइयाँ खत्म नहीं होंगी। जी जी जी,
दो पॉइंट पे ये उलझ गए, एक इनके खाते में 15 लाख रुपए नहीं आए, एक ईवीएम मशीन पे। लेकिन जो सरकार ने अच्छी योजनाएं चलाई उस पे कोई जिक्र नहीं है।
15 लाख रुपए तो सब ढूंढ रहे हैं, सभी ढूंढ रहे हैं 15 लाख रुपए।
जो हमारे भाई साहब ने, सुधीर जी ने अभी कहा कि स्कूल को जो है किसी संस्था को दिया जाए, वहाँ पे स्कूल की हालत बहुत खराब थी और एक एनजीओ है जो उसको ठीक करना चाहता है। मुझे नहीं लगता कि यदि स्कूल की स्थिति अच्छी हो रही है उसे कहीं आप पार्टी को उसमें दिक्कत होनी चाहिए।
चलिए चलिए, सभी के, सभी के सवाल जवाब मैंने ले लिए और आप लोग मेरे को लगता है कभी एक
देखिए, एक पार्टी कह रही थी
अच्छा चलिए चलिए,
पार्टी, एक पार्टी कह रही थी 15 लाख आपके खाते में आएंगे, दूसरी कह रही थी अब फ्री कर देंगे सब कुछ। तो इनका सिर्फ एक, एक सपना दिखाई, कांग्रेस ने ऐसा कोई सपना नहीं दिखाया, ऐसा झूठा।
अरे मैं, मैं, मैं चलिए, अब ऐसा है, ऐसा है, आप लोग, आप लोग जिस दिन अपने घर से पैसे देना शुरू करोगे ना हम लोगों को, हम जनता को, आम आदमी पार्टी बोलेगी ये मेरा फंड इकट्ठा हुआ है और मैं जनता में बांटना चाहता हूँ, तो उस दिन मजा आ जाएगा। आम आदमी पार्टी उस दिन बोल दे कि ये मेरे पास इतने फॉरेन से फंडिंग आई थी और मैं इस बारी क्या पोस्टर नहीं छपवाऊंगा। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, फॉरेन फंडिंग आती है, आती है, ऐसे लोगों के खाते में दिखा दूंगा आपको।
फॉरेन फंडिंग आई, इतने करोड़ इतने अरब रुपए मेरे पास आए और मैं ये दिल्ली की जनता या Uttarakhand की जनता को मैं दे रहा हूँ, सरकार पे कोई बोझ नहीं पड़ेगा। ऐसी घोषणाएं कर दो ना, मजा आ जाएगा।
श्रीमान जी, पहली बात तो ये कि हमारे पास किसी प्रकार की कोई फंडिंग नहीं आती, समाज का पैसा है, Uttarakhand के समाज का ही पैसा, चाहे भारतवर्ष के समाज का पैसा है, ईमानदारी से ही समाज में बांटा जाता है, समाज को उसकी सुविधा दी जाती है।
चलिए आप चलिए
ये बोलने का अर्थ बिल्कुल गलत है कि कोई चीज फ्री में मिल रही है।
आप आपने आपने इसका मतलब कुछ ना कुछ मेरे इंटरव्यू देखे हैं, आपने मेरे इंटरव्यू देखे हैं।
सिर्फ।
आपके कर्नल कोटियाल साहब को भी मैंने फ्री पे खींचा था, आपके संजय सिंह को भी मैंने फ्री पे खींचा था। लास्ट में लास्ट में आके आप जो बोल रहे हो ना, यहाँ आके ये पैसा समाज का है, तो बोलो ना ये समाज का पैसा है, समाज को मिलेगा। फ्री क्यों बोलते हो यार, फ्री क्यों बोलते हो? चलिए मेरा समा मेरा कार्यक्रम समाप्त होने का टाइम आ गया है। बहुत बहुत धन्यवाद सभी दलों का। आप अपने अपने मुद्दों को जारी रखें, जनता का थोड़ा सा विश्वास जीतें। कहीं ना कहीं भटक रहे हैं सभी लोग। और युवा युवा जो मैं युवा से बोलता बोलता हूँ हमेशा हर जगह, दल से पहले देश है कि नहीं है? सभी दलों से पहले देश। तो भारत माता की, भारत माता की। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद मसूरी, बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम आ पहुंचे हैं मसूरी, मसूरी विधानसभा क्षेत्र और पहाड़ों की रानी मसूरी में।
यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाओं के नाम पर एकमात्र डब्बा है वो अस्पताल की बिल्डिंग।
स्मृति ईरानी जी सिलेंडर और चूड़ियां ये सब भेजा था उन्होंने।